भारत में पिछले साल लॉन्च हुई Maruti Suzuki Alto K10 में मैकेनिकली लुक, कंफर्ट और सेफ्टी के मामले में कई बड़े बदलाव हुए हैं। कड़े सुरक्षा मानदंड लागू होने के साथ कार निर्माताओं को छोटी और सस्ती कारों को भी बुनियादी सुरक्षा मुहैया करानी होगी। नई Maruti suzuki Alto K10 में बड़े बदलाव कर यह साबित कर दिया है। अगर आप भी कम बजट में अपने और अपनी फैमिली के लिए सुरक्षित कार खरीदना चाहते हैं तो अल्टो K10 एक बेहतर ऑप्शन हो सकता है। तीन लाख निन्यानवे हजार रुपए से शुरू होने वाली नई अल्टो K10 में पुराने मॉडल की तुलना में कई नए बदलाव किए गए हैं। यह पुरानी पीढ़ी की 800 सीसी अल्टो से कहीं ज्यादा सुरक्षित कार है। कंपनी का दावा है कि नए जमाने की अल्टो K10 में 15 से ज्यादा सेफ्टी फीचर्स मिलते हैं। कई सेफ्टी फीचर्स के साथ नए प्लेटफॉर्म ने अल्टो K10 को पहले से ज्यादा सुरक्षित बना दिया है। यह अब तक की सबसे सुरक्षित अल्टो है। maruti suzuki के मुताबिक 2022 अल्टो K10 सभी भारतीय सुरक्षा नियमों को पूरा करती है, जिसका अर्थ है कि यह जल्द ही एनकैप सुरक्षा स्कोर प्राप्त कर सकती है। नई Maruti suzuki Alto K10 में मिलने वाले सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो इसमें ड्यूल एयरबैग, EBD के साथ ABS, speed sensing door lock, pre tensioner के साथ seat belt, high speed warning, reverse parking sensor जैसे कई सेफ्टी फीचर्स मिलते हैं। कार जिस नए प्लेटफॉर्म पर बनी है उसने नई अल्टो K10 को पुराने मॉडल के मुकाबले बड़ा बना दिया है। नई अल्टो की लंबाई 3530 mm, चौड़ाई 1490 mm और ऊंचाई 1520 mm है। कार पुराने मॉडल की तुलना में लंबी और चौड़ी है, जिसका मतलब है कि इसके अंदर अब पहले से ज्यादा स्पेस मिलता है। maruti suzuki ने नई अल्टो K10 को डिजाइन करते समय ग्राहकों पर विशेष ध्यान दिया है। 2022 अल्टो K10 की सबसे खास बात इसका नया इंजन है। अब इसमें 1 लीटर 3 सिलेंडर के सीरीज का इंजन है जो पैंसठ बी एच पी की पावर और 89 एन एम का टॉर्क देता है और इसका इंजन 5 स्पीड मैनुअल या एम टी के साथ आता है, जिसे maruti suzuki AGS कहती है। नया इंजन 24.9 के एम पी एल का माइलेज देता है, जो Renault Kwid 1 litre variant की तुलना में सेगमेंट में सबसे अधिक है। इसके अलावा अल्टो K10 CNG में करीब 33 किलोमीटर प्रति किलोग्राम का माइलेज देखने को मिल जाता है। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। धन्यवाद।